तो वेलकम बैक और मुझे पता है कि आप सभी थोड़ा सरप्राइज़ होंगे, भाई मैं हमारे सामने वाले घर पे हूँ, हमारे दो घर हैं यहाँ पर तो मैंने सोचा आज मैं दादी के पास यहाँ पे खुद ही आ जाती हूँ कभी कभी दादी हमारे पास आ जाते हैं। हाँ आप लोग बहुत सा प्यार करते हो मेरी दादी माँ को, मम्मा के चैनल पे भी और मेरे चैनल पे भी। तो मैंने दादी को ना आपके सारे कमेंट्स जो है ना पढ़ के सुना दिए हैं। तो चलो फिर मेरी दादी जी से मिलते हैं और शैंकी और सेजल भी आए हुए हैं। आप शैंकी से तो हमेशा ही मिलते हैं, लेकिन मैं आपको सेजल से भी मिलवाऊंगी, ठीक है? तो चलो फिर अम्मा बहुत बहुत स्वागत है आपका। कैसे हो आप?
हाँ।
ठीक हो?
हाँ खरा।
अच्छा ठीक है ना। मैं आपको ना दादी से थोड़ी सी बात करूंगी, क्योंकि आपको पता है ना थोड़े बुजुर्गों को उनकी लैंग्वेज में समझ आती है बात, तो मैं ट्रांसलेशन करके आपको ज़रूर बता दूंगी। अच्छा अम्मा, और दसा क्या हाल चाल है थुआढ़े?
खरा है।
ठीक है ना?
हाँ।
अच्छा मैं तुहानू सारा कुछ लोकां दा प्यार समझाया है ना, तुहानू कदेहा लग्गा सुनी के?
हाँ। खरा लगा।
थैंक यू बोली दिता भाई, तुहां मिंजो इतना मेरी वीडियो इन्ना प्यार दित्ता था, थैंक यू भाई। बोला अम्मा thank you.
हाँ खरा। Thank you.
Thank you नहीं।
मिंजा
बोलो धन्यवाद।
धन्यवाद।
हत्थ जोड़ दिया ना फिर, धन्यवाद थुआढ़ा।
धन्यवाद।
अच्छा अच्छा। तो भाई मैं दादी से कह रही थी कि मैंने ना आप लोगों के कमेंट सेक्शंस मेरी दादी माँ को जो है वो पढ़ के सुनाए, तो दादी इतनी खुश हुए ना, दादी कहते एक और वीडियो बना। तो भाई मेरे दादी जी ना, मैंने आपसे पहले कहा है, हमारे जो पुराने बुजुर्ग है, हमारे घर पे दिखावाबाजी नहीं है, इनको देसी लुक में रहना। मेरी दादी देखो इतनी जो है ना, इतनी ज़मीन जायदाद की मालकिन है इस टाइम पे, लेकिन फिर भी देसी रहते हैं भाई, इनको पसंद है। तो भाई हम भी अपनी दादी माँ के साथ देसी बन जाते हैं ना अम्मा?
हाँ।
अच्छा अम्मा, मैं दादी माँ से क्वेश्चन पूछने वाली हूँ कि दादी माँ के टाइम में ना इक्की दुक्की बहुत चलती थी, जैसे 50 पैसे हो गए, 10 पैसे हो गए। तो अब आपको दादी माँ बताएंगी, क्योंकि बहुत से लोग आजकल देखो मॉडर्नाइजेशन का टाइम चल रहा है, लोग यहाँ से वहाँ भी जाते हैं तो गाड़ियों में जाते हैं। आई कैन अंडरस्टैंड कि ये चीज़ें यूज़ करना बुरी बात नहीं है, लग्जरी लाइफ जीना हमारा अधिकार है, लेकिन मैं दादी माँ से पूछना चाहती हूँ कि इनकी तंदुरुस्ती का राज क्या है। भाई 85 से अबव हो चुके हैं और आप इनको काम करते हुए तो देख ही चुके हो, है ना दादी?
हाँ जी।
तो फटाफट आप सुनते जाना, पहले मैं दादी की लैंग्वेज में पूछूंगी, फिर मैं आपको हिंदी में भी समझाती हूँ जिसको नहीं आ रहा। तो मैं दादी से क्वेश्चन पूछूंगी कि मतलब आप कैसे, क्या आपके टाइम में कितनी बसेस होती थी, तो कैसे आते जाते थे? तो चलो फिर दादी जी, अम्मा, दस्सा फिर तुहां कि'यां जांदे हे पे, मतलब पैदल जांदे हे कि कुस स्हाबै नै यात्रा करदे हे?
पैदल जांदे हे।
अच्छा, दादी कह रहे हैं कि हम लोग पैदल जाते थे। चलो भाई, देसी चाय भी पी लो, चूल्हे की चाय है, मेरे को बहुत पसंद है, पीती हूँ मैं इसको। अम्मा, पीनी चाय? पी लिया, ले ले, ले ले चाय। दादी के साथ तो हम नॉर्मल शैंकी, इसको पकड़ो, ठीक है? हाँ, कोई बात नहीं, अब वहाँ रख दो चाय। और दादी थोड़ी बात कर लो, फिर आपके बात को कंटिन्यू करते हैं। अच्छा, पैदल जांदे हे?
पैदल जांदे हे।
अच्छा।
बस्सां कोई नहीं होंदियां हियां।
अच्छा, अच्छा।
बराती जेह्ड़े ब्योह्ना जांदे, सभी पैदल जांदे हे।
अच्छा, अच्छा, बारात भी पैदल जाती थी।
हाँ।
अच्छा, अच्छा।
पाइयां होंदियां हियां, पाइयां।
अच्छा।
कन्नै धेले होंदे हे।
अच्छा, अच्छा, पाई दाई जो, आई डोंट नो, दादी बता रहे हैं आपको।
हियां पाइयां। तां ब्योह्ना जांदे हे तां बचारे पैदल ही जांदे हे।
अच्छा, अच्छा।
घोड़े पर जांदे हे।
अच्छा, तो दादी कहते कि जो दादी जे जो दादी के सासू माँ थे अच्छा जे ਤੁਹਾਡੇ अम्मा हमारे पर दादी है ना मतलब कहते जब डैडी मेरी पढ़ाई करते थे तो लाइट तो होती नहीं थी उस टाइम पे तो मतलब वो ना लकड़ियाँ जलाते थे सूखी सूखी लकड़ियाँ जलाकर मेरे डैडी को पढ़ाते थे ना माँ?
हाँ। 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 हाँ बिजलियाँ नहीं होनी ते दीया बालना तां लोई लोई ने पढ़ना।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
हाँ तां करदे जिन्नै पढ़ाया है।
हाँ अच्छा।
हाँ बिजलियाँ नहीं होनी ही साढ़े।
अच्छा बिजली नहीं होंदी। अच्छा मैं तो खेतै च कम्म करना कोई खरा लगदा फ्ही मतलब क्या केह् करदे तुस हल्ली बी तुस कम्म करदे केह् करदे फ्ही?
हाँ। एह् करदे रोटियाँ नहीं खांदे हैं।
अच्छा दादी कह रहे भी खाना खा रहे तो काम करना ज़रूरी है ना।
हाँ। होर कंडोलू बांह्दे टमाटर पिपली लाइयाँ कोई घिये कोई डालियाँ कोई सब किश कद्दू।
हम्म। अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
अरे
अभी मक्की लगाएँगे पता नहीं लगेगी कि नहीं लगी वो तो दादी आपको ही पता है।
हाँ।
चलो और बात करते हैं। आप ये थोड़ा बताओ कि दादी जब आप यहाँ पे अकेले आए थे शादी करके तो आपका मन कैसे लगता था इस जंगल में?
लगी जंदा हा।
हैं?
हाँ लगदा नहीं है कमांदे ते खांदे जो हाँ।
अच्छा तो देखो भाई दादी मेरी बहुत ज़्यादा मेहनती रही है ना दादी बहुत बहुत काम करते थे पहले के टाइम में है ना।
हाँ। हाँ माल मता हा।
अच्छा जानवर भी बहुत ज़्यादा होते। स्टिल दादी तो आपने तो अभी भी भैंस रखी है ना।
हाँ।
हमारे घर में अभी भी जो हमारे पिछले घर की साइड है वहाँ पे भी अभी दादी जो है वो घर के और घर से ही पाल रहे हैं ना आप सारी।
हाँ घरे दी कट्टी पाली ऐ रक्खी ऐ गां रक्खी ऐ।
अच्छा अच्छा। हाँ वेरी गुड।
हाँ सब किश कमांदे गोहा सट्टना सारा कम्म कमांदे हे।
अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा।
फसल बाह्नी बथ्हेरे मुक्का दी होंदी ही।
अच्छा अच्छा। अम्मा बताते कि सब कुछ संतरे भी होते थे बड़ी सारी खेती निकालते।
संगतरे मुक्का दे खट्टे नींबू
अच्छा अच्छा प्याज की सब्ज़ी बनाते थे ना?
प्याज प्याजा दी सब्ज़ी बनानी टमाटर लाने हर मुक्का दे दाने होने।
अच्छा अच्छा। हाँ। अच्छा।
सौ सौ मना दाना निकलना।
अच्छा। दादी कहते कि उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा मतलब सौ सौ मन मतलब काफ़ी क्विंटल्स के हिसाब में दाने निकलते थे और उसको बेचना तो क्या मतलब उस टाइम पे बेचना तो दूर होता बांट देते थे।
हाँ हाँ
मतलब लोगों के पास इतना कुछ होता था।
हाँ। लोक
लेकिन स्टिल हम आप देखो अब आजकल के जो हमारे युवा वर्ग है जैसे हम जैसे ही हैं हम भी हैं हम भी चलो जब मौका मिलता है तो मुझे भी खेतों में काम करना बहुत अच्छा लगता है शौकिया तौर पर।
हाँ।
लेकिन चलो फिर भी जितना भी घर पर काम होता है। लेकिन दादी आप ये बताओ कि जो बच्चे जैसे आज के टाइम में जिनको अपनी ज़मीन का भी नहीं पता है कहाँ होती हैं तो आप उन लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हो?
एह् जदूं साढ़े टैमा स्कूल निं हा अनपढ़ न अस पैह्लें निं पढ़दे हे स्कूल निं होंदे हे।
अच्छा अच्छा। हम्म पर पहले लोग कड़े हुए होते थे ना पढ़ते नहीं थे लेकिन कड़े हुए होते थे है ना?
हाँ हाँ हून तां पढ़ा दे ऐ हून स्कूला जा दे।
हाँ।
एह् फोन लाएओ कन्ना नै।
अच्छा चलो। <laughs> अब अब फोनों को तो अब फोनों के लिए तो आप कुछ नहीं बोलते क्योंकि अब ऑनलाइन ज़माना हो गया है ना।
हाँ हाँ
बच्चों के स्कूल स्कूल वाले बच्चों का काम भी देखो जो है सारा है ना उसमें हो रहा है। तो दादी को तो खांसी शुरू हो रही है दादी ज़्यादा ज़ोर से मत बोलो। तो मतलब ये कि आजकल के बच्चे जो ज़्यादा फ़ोन में होते हैं तो मतलब उनका पढ़ने में ध्यान लगना चाहिए ना।
हाँ।
अच्छा और आप क्या मैसेज दोगे कि मतलब जैसे अब आप बोलते हो कि जैसे अम्मा देखो लड़कियों को मार देते थे ना लड़कियों को गर्भ में मार देते थे पहले आपके टाइम में तो मतलब लड़कियों को मारना नहीं चाहिए लड़कियाँ भी बेटे जैसी होती है ना।
हाँ। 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 दिक्खा अजकल धीआं दे मुंडुआं दे धीआं धीआं खरियाँ।
अच्छा।
हाँ सभी अपनियाँ होंदियाँ।
हाँ अपनी तो होती है।
बगाने बगाने पुत्तर सभी अपने होंदे।
हाँ अच्छा अच्छा। तो मतलब दादी हमारे घर में मेरी है ना बुआ दादी जैसे हमारी बुआ है कितना ध्यान रखते हैं आपका है ना? तो मतलब यही सब बातें कि हमें लड़कियों को गर्भपात में बिल्कुल उनका नहीं करना चाहिए।
हाँ। हाँ।
बेटी बचाओ अभियान ये कुछ ऐसी चीज़ें है ना दादी नहीं तो लोग ताने मारते हैं बहुत सा कुछ बहुत कुछ पहले टाइम में करते थे है ना?
हाँ। हाँ। हाँ।
तो चलो फिर और अम्मा?
हून तां लड़कियाँ पढ़ी आइयाँ नौकरियाँ लग्गा दियाँ।
बहुत ज़्यादा। हाँ वेरी गुड हाँ।
मुंडू पढ़ा दे नी सच्चा चली
तो चलो दादी ने तो बहुत कुछ बोल दिया है। सो let get अम्मा आपकी खांसी कुछ इतनी ज़्यादा बढ़ रही है।
हाँ।
तो फिर अम्मा ने बोला है कि भाई लड़कियों को स्पेशली दादी ने ये मैसेज दिया है कि बच्चे थोड़ा फ़ोन पे कंट्रोल करें भाई जैसे कि बड़े बूढ़े बोलते हैं।
ठीक है। हाँ।
और दूसरा कि जो लोग गर्भ में ही लड़कियों को मार देते हैं वो लड़कियों के साथ ऐसा ना करें क्योंकि हमारे देश में वैसे भी लड़कियों की गणना बहुत कम है।
हाँ। नहीं मारनी है मारनी है कहीं
और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और लड़कियाँ हैं तो कल है है ना?
हाँ।
So thank you so much दादी के साथ बात करके बताना मुझे कैसा लगा। अम्मा अब कुछ बोल दो भाई चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को बोलो लाइक करो बोलो ना वीडियो को लाइक करो
क्या? वीडियो को लाइक करो शेयर करो कमेंट करो मुझे ही गलाना औंदा मुझे गलाना नहीं औंदा।
शेयर करो कमेंट करो। और संजो गलाना।
मुझे नहीं गलाना औंदा।
चलो फिर मिलते हैं दादी के साथ एक और गॉसिप में। मुझे बताइएगा ज़रूर कि जो भी बातें, क्योंकि मुझे लगता है कि जब हम बुज़ुर्गों के साथ थोड़ी मस्ती करते हैं ना, ये मैं स्पेशली आपको वीडियो क्यों बताना चाहती हूँ, मैंने ये वीडियो क्यों शूट किया, ज़रूर आपको जानने से पहले इस वीडियो का मोटिव शेयर करूँगी। आजकल के टाइम में मैंने बहुत से लोगों को जानती हूँ, बहुत से लोग मैंने देखे हैं जो इस वृद्धावस्था में, ओल्ड एज में अपने घर से अपने बुज़ुर्गों को निकाल देते हैं, उनके साथ टाइम स्पेंड नहीं करते। और आज के युवा वर्ग को स्पेशली टाइम नहीं होता अपने दादा दादी के साथ बैठने का, वही वो हमारे बुज़ुर्ग हैं, हम उन्हीं की जायदाद के ऊपर है, तो मुझे लगता है हम उनके साथ ज़रूर टाइम स्पेंड करना चाहिए। देखो हम, मैं और दादी कितने ज़्यादा हंसे तो कहीं ना कहीं इनकी मेंटल हेल्थ बहुत अच्छी हुई होगी। तो प्लीज़ अगर आपके घर में भी आपकी दादी हैं या आपकी नानी है, आपके दादाजी हैं, कोई भी बुज़ुर्ग है या आसपास में कोई बुज़ुर्ग है, तो उनको थोड़ी सी खुशी ज़रूर दीजिए, है ना दादी? आपको खुशी होती है ना जब आप मेरे से बात करते हैं, है ना?
हाँ।
दादी को खुशी होती है, तो आप भी अपनी दादी के साथ टाइम स्पेंड कीजिए और उनके व्यूज़ को सुनिए, यही हमें खुशी दे सकते हैं।
और
और वैसे भी खाना कितना खाते हैं बुज़ुर्ग, थोड़ा सा खाना खाते हैं, थोड़ा सा टाइम उनको देंगे तो वो ना जाने कितना आशीर्वाद दे देंगे। तो अम्मा चलो सभी को आशीर्वाद दे दो, सदा खुश रहो, सबको बोल दो एक बार।
आशीर्वाद सब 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 खुशी रहन।
सारे सुखी रहन। अच्छा थैंक यू।
हाँ।
अच्छा अच्छा तो चलो फिर इन्हीं बातों के साथ वीडियो का एंड करते हैं। बताना वीडियो कैसा लगा, like share comment and please subscribe to MyhappyUniverseShalini. ऐसी अमेजिंग गॉसिप्स के साथ, ऐसे अमेजिंग मैसेजेस के साथ मैं आपके साथ आती रहूँगी, तो आप वीडियो पे हमेशा बने रहिए। तब तक के लिए रखें ख्याल, बाय बाय, टेक केयर।